Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको इस video में बता रही हूँ sardiyo me gud khane ke आठ फ़ायदों के बारे में, जिससे आप अपनी इम्यूनिटी शक्ति बढ़ा सकती हैं। गुड़ को चीनी का सबसे सेहतमंद विकल्प माना जाता है। गुड़ में प्राकृतिक मिठास होती है जो खाने में स्वादिष्ट लगने के साथ ही शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। गुड़ का इस्तेमाल सर्दियों में बहुत ज़्यादा किया जाता है। गुड़ में protein, choline, betaine, vitamin B twelve, B six, folate, calcium, iron, phosphorus, magnesium, selenium, manganese और कार्बोहाइड्रेट होता है। इसके तमाम गुणों की वजह से ही इसे सुपर स्वीटनर भी कहा जाता है। आइए जानते हैं इसके आठ फ़ायदों के बारे में। video शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा channel subscribe नहीं किया है, प्लीज़ मेरे channel को subscribe कीजिए ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट video आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए video शुरू करते हैं। नंबर एक, अस्थमा में उपयोगी। अस्थमा को रोकने का काम करता है। जिन लोगों को श्वसन संक्रमण या सांस से जुड़ी कोई दिक्कत होती है, उन लोगों को गुड़ ज़रूर खाना चाहिए। तिल के साथ गुड़ का सेवन करना और लाभदायक होता है। तिल और गुड़ एक साथ खाने से सांस संबंधी दिक्कतें दूर होती हैं। वेट लॉस में कारगर। गुड़ की थोड़ी सी मात्रा वज़न घटाने में बहुत मददगार होती है। गुड़ पोटेशियम का अच्छा स्रोत है जो इलेक्ट्रोलाइट्स को संतुलित करता है, मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है और मांसपेशियों को मजबूत बनाता है। पोटेशियम वज़न घटाने में एक प्रमुख भूमिका निभाता है। ब्लड प्रेशर कंट्रोल। गुड़ में पोटेशियम और सोडि-, सोडियम पाया जाता है जो शरीर में एसिड के स्तर को बनाए रखने में मदद करता है। इसकी वजह से ब्लड प्रेशर का स्तर सामान्य रहता है। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर कम रहता है उन्हें गुड़ खाने से काफ़ी फ़ायदा होता है। सर्दी और खांसी में फ़ायदेमंद। गुड़ भी सर्दी, जुकाम और फ्लू में भी बहुत फ़ायदेमंद है। ये शरीर में अंदर से गर्मी पैदा करता है जिससे फ्लू से लड़ने में मदद मिलती है। ज़्यादा लाभ के लिए गुड़ को गर्म दूध में मिलाकर पिएं। आप इसकी चाय बनाकर भी पी सकते हैं। जोड़ों के दर्द को कम करता है। गुड़ गठिया या जोड़ों के दर्द में भी आराम देता है। जिन लोगों को ऐसी दिक्कत रहती है उन्हें रोज़ गुड़ खाना चाहिए। अदरक के साथ गुड़ लेने पर इसका असर जल्दी दिखता है। इम्यूनिटी बढ़ाता है। गुड़ में सेलेनियम और जिंक जैसे एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। ये शरीर को फ्री रेडिकल्स और संक्रमण से बचाने का काम करते हैं। यही वजह है कि गुड़ का सेवन सर्दियों में ज़्यादा किया जाता है। एनीमिया को रोकता है। एनीमिया को रोकने के लिए शरीर में आरबीसी का पर्याप्त स्तर आयरन और फोलेट होना ज़रूरी है। गुड़ में आयरन और फोलेट अच्छी मात्रा में होता है, जो एनीमिया को रोकता है। एनीमिया के मरीजों को डॉक्टर भी गुड़ खाने की सलाह देते हैं। इसके अलावा गुड़ खून को भी साफ करता है। पीरियड्स के दर्द को कम करता है। पीरियड्स के दर्द को कम करने के लिए गुड़ एक प्राकृतिक उपचार का काम करता है। जिन लोगों को पीरियड्स में मूड स्विंग्स की शिकायत रहती है, उन लोगों को भी गुड़ खाना चाहिए। इससे मूड अच्छा रहता है और शरीर को आराम मिलता है। अगर आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाय।